लालू यादव के बड़े बेटे हैं, वो कह रहे हैं बिहार दे दिया हमने, और क्या बर्थडे गिफ्ट देंगे? कॉन्फिडेंस है, और वो कॉन्फिडेंस खोखला नहीं है, एग्जिट पोल का कॉन्फिडेंस है। और और तो और मैं आपको बाइट दोबारा सुना देता हूं, मैं बाइट वो प्ले कर देता हूं। और nitish kumar की रैलियों में जिस तरह का आक्रोश देखने को मिल रहा था वो भी एक लॉजिकल बाइट, लॉजिकल रीजनिंग है। मैं Tej Pratap की बाइट प्ले करता हूं, then Rajiv Ranjan you please reply, then I go to Naval Kishore.
हाँ।
आपने बहुत बड़ा गिफ्ट दे दिया है।
बर्थडे गिफ्ट मुख्यमंत्री।
मुख्यमंत्री। भैया नमस्कार। मुख्यमंत्री का कुर्सी पर बैठा दिया तेजस्वी को पूरे तरीके से। तेजस्वी को आपने बहुत बड़ा गिफ्ट दे दिया है।
हाँ। बर्थडे गिफ्ट मुख्यमंत्री।
मुख्यमंत्री। भैया नमस्कार। मुख्यमंत्री का कुर्सी पर बैठा दिया।
मुख्य, अब आपने सुना मुख्यमंत्री की कुर्सी दे दी है उनको, बहुत बड़ा गिफ्ट दे दिया है, ये बोल रहे हैं Tej Pratap जी।
आप नहीं समझ पा रहे हैं।
जी
एक जो पारिवारिक जो दल होता है, उस दल में ज्येष्ठ पुत्र का जो अधिकार होता है ऐसे पदों पर, वो खुद को मानते थे कि उन्हें लालू जी का युवराज होना चाहिए, उन्हें उनका उत्तराधिकारी होना चाहिए। उत्तराधिकार उन्होंने स्थानांतरित किया और बतौर मुख्यमंत्री उम्मीदवार उन्होंने तेजस्वी को अपना आशीर्वाद दिया। अब राज्य की जनता तय करेगी कौन मुख्यमंत्री बनेगा, कौन विरोध में बैठेगा, और वो जनादेश कल दर्ज होना है। Tej Pratap जी न राजा हैं न महाराजा हैं, इस राज्य की जनता तय करेगी कि वो किसको सेवा का आशीर्वाद देगी। इसलिए कि शासक हम लोग नहीं होते हैं, हम लोग सेवक होते हैं। तो सेवा का अधिकार किसको मिलेगा ये जनता को तय करना है। और आपके जो आंकड़े हैं, जो सर्वेस के जो नतीजे हैं, उनके कामयाबी का दर केवल ग्यारह फीसदी है।
ठीक ठीक है, ठीक है, ओके ओके। नवल किशोर, नव, नव, नवल, नव, नवल किशोर, नव, नवल, नवल किशोर लड्डू ऐसे ही बना रहे हैं जैसा आप बीजेपी और बीजेपी लास्ट टाइम बना रही थी कि लड्डू बनाए लेकिन रखे के रखे रह गए।
अगर
नहीं, हमने तो कभी ऐसा क्लेम नहीं किया कि जो नहीं, हमने तो कभी इस सर्वे की रिपोर्ट के आधार पे हमने कभी कुछ नहीं कहा, ना उन पे कोई नकारात्मक टिप्पणी भी करते हैं।
आपने तो बर्थडे गिफ्ट भी दे दिया है।
हमारा तो जनता पे भरोसा है और उसके आधार पे पहले से ही है हम। और आप 2015 के आधार पे आप देख सकते हैं कि youngest deputy chief minister Tejashwi ji थे, वो वो nitish kumar के साथ थे। यंगेस्ट लीडर ऑफ अपोजिशन थे, वो nitish kumar के सामने थे। उनका परफॉर्मेंस पूरा बिहार और देश देखा है। अब इस चुनाव में महागठबंधन के नेता के तौर पे कांग्रेस और लेफ्ट ने उनको नेता माना था कि अगर हमारी जीत होती है तो हमारे मुख्यमंत्री के चेहरे होंगे, उनके सामने भाजपा के चेहरे थे। आपने जब इन दोनों को मैदान में देखा और लीडर और उनके सामने जो ऑडियंस था उनका कनेक्ट देखा, तो आपको लगा भी होगा कि रिसेप्शन किसके लिए है। और रिसेप्शन ऐसे ही नहीं था, रिसेप्शन था कि 15 साल जो nitish kumar ने शासन किए उसके उपलब्धि के बजाय वो उसके पंद्रह साल के विषय में बात कर रहे थे और उनके सहयोगी दल के नेता प्रधानमंत्री जी भी वही बात कर रहे थे, जबकि नेता, हमारे नेता tejaswi yadav, महागठबंधन के नेता वर्तमान और भविष्य की बात कर रहे थे कि जो युवा एक परिवार की रीढ़ की हड्डी हो, जो युवा समाज की रीढ़ की हड्डी हो, उसके बनने की बात कर रहे थे, उनको सरकारी नौकरी देने की बात कर रहे थे, कमाई की बात कर रहे थे, शिक्षा की बात कर रहे थे, रोजगार की बात कर रहे थे, निवेश की बात कर रहे थे, दवाई की बात कर रहे थे।
लेकिन JDU कह रहे हैं कि ये देखिए परिवारवाद की बेला, परिवारवाद की बेला की बात कर रहा है JDU.
महंगाई, देखिए JDU हमेशा परिवारवाद की बात करती है, लेकिन जब 2015 में उनको मुख्यमंत्री बनना था तो जंगल राज भी भूल गए, परिवारवाद भी भूल गए। ये खोखलापन नहीं चलता है। या तो आप राजनीति में आपकी इंटेंट क्या है और रियलिटी क्या है वो नहीं चलेगा।
यह पॉइंट है आपका। ओके, यानी आप कह रहे हो जो JDU का दोगलापन है वो कहीं ना कहीं एक्सपोज हो गया।
सुशासन बाबू का चेहरा।
Rajiv Ranjan, ये एक लॉजिकल पॉइंट है। आप 2015 में इनके साथ गए, तब आप परिवारवाद भी भूल गए, जंगल राज भी भूल गए, अब आपको दोबारा वो ख्याल आ रहा है। हाँ, वो परिवारवाद है, लालू यादव और राबड़ी यादव के बेटे, मुझे लगता है अब्दुल्ला फैमिली के बाद ये दूसरा ऐसा परिवार होगा यादव परिवार जिसकी तीन पुश्ते सीएम बनेगी। अगर रिजल्ट ऐसे ही आता जैसा एग्जिट पोल है, we have to wait for 13-14 hours. बताइए Rajiv Ranjan.
देखिए, सबसे पहले अमीश जी, जो कुछ भी 2015 में हुआ, मैं।